बारिश नहीं बलकि इस दिल्चस्प वजह से रूखा भारत वेस्ट इंडीज का मैच जानकर होगी है रानी अमेरिका के फ्लोरिडा स्थित सेंट्रल ब्रवार्ड रीजनल पार्क स्टेडियम में रविवार को भारत वेस्ट इंडीज के बीच सीरीज का दूसरा मुकाबला खेला गया तीन मैचों की टीड़ट सीरीज में भारत ने डगवर्थ लुइस नियम के तहत दूसरा टीड़ट मैच भी अपने नाम कर लिया विराट सेना ने कैरी बिया आई टीम को 22 रनों से हरा कर 2-0 की अजेय बर्त के साथ सीरीज पर भी कपज़ा कर लिया हाला कि मैच के दोरान एक अजीब अगरीब विज़े से खेल को रोग दिया गया भारत के 167 रनों के लक्षे का पीछा करने उत्री वेस्ट इंडीज टीम ने 15.11 तीन ओवर में 4 विकेट के नुकसान पर 98 रन बना लिये थे उसी वक्त भारतिय सम्यान उसार रात तकरीवन 11 बजे के बाद मैच को रोग दिया गया जबकि उस वक्त बारिश नहीं हो रही थी बावजूद इसके अंपायर्स और खेलाडियों को मैदान से बाहर जाने के लिए कहा गया दरसल फ्लोरिडा में अकसर जब आकाशिय बिजली करती है तो सभी को घरों या किसी छत के नीचे या घरों के अंदर जाने के लिए कह दिया जाता है यही इस मुकाबले में भी हुआ जब सभी को मैदान से बाहर जाना पढ़ा इस शेत्र के लिए प्रशासन और मौसम विभा की ये चितावनी है कि जब भी आकाशिय बिजली करके तो किसी छत के नीचे छिदाएं और उंचाई वाली जगह पर ना रहे रिपोर्ट्स के मुताबिक यहां बिजली गिरने की वज़य से कई लोग अपनी जान धावा चुके हैं ऐसे में प्रशासन किसी भी तरह की धील नहीं बरतता है यही वज़य थी कि मेच को बीच में ही रोक दिया गया और काफी इंतजार के बाद मुकाबले को खत्म करने का फैसला लिया गया